अच्छा दामाद बुरा दामाद, 8Baje में इसी पर चर्चा करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने एक बार फिर से वंशवाद और परिवारवाद पर निशाना साधा है। आज वो एक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए जम्मू गए थे। वहां पर उन्होंने इशारों इशारों में एक बार फिर से कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के दामाद robert vadra पर निशाना साधा। साथ ही उन्होंने सियासत में परिवारवाद को भी कोसा। अब हमले से तिलमिलाई कांग्रेस का कहना है कि कम से कम प्रधानमंत्री सही मौके पर सही बातें तो करें। ये रिपोर्ट देखिए, फिर करेंगे इस पर बड़ी बहस।
माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी।
पीएम मोदी जम्मू यूनिवर्सिटी में थे। मौका था कांग्रेस के नेता गिरधारी लाल डोगरा की सौवीं जयंती का। पीएम इस समारोह के मुख्य अतिथि भी थे। गिरधारी लाल केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली के ससुर भी हैं, यानी जेटली उनके दामाद लगते हैं। तो पीएम मोदी ने इस दामाद ससुर का उदाहरण देकर एक और दामाद पर अपना निशाना साधा।
डोगरा साहब को व्यक्तियों की परख बड़ी पक्की होगी ऐसा मुझे लगता है, और उसका उदाहरण है उन्होंने जो दामाद चुने हैं। और ये भी विशेषता है कि दामाद ससुर के कारण नहीं जाने जाते और ससुर दामाद के कारण नहीं जाने जाते। और आज तो हम जानते हैं दामादों के कारण क्या-क्या बातें होती हैं।
जाहिर है पीएम के निशाने पर कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के दामाद robert vadra थे, लिहाजा ये चोट सीधे कांग्रेस के दिल में लगी।
I don't think it, this was an occasion to comment like this. It was not appropriate, but he, he must be talking about the son-in-laws of BJP leaders, because lot the, the, the dynastic politics is, uh, you know, is more visible within the BJP than any other political party.
लेकिन पीएम मोदी का वार सिर्फ दामाद पर ही नहीं था। उन्होंने अपने भाषण में कई बार परिवारवाद की तरफ इशारा किया। उन्होंने अरुण जेटली के ससुर और दिवंगत कांग्रेस नेता डोगरा जी की तस्वीरों का जिक्र करते हुए कहा कि उनकी किसी भी तस्वीर में परिवार का कोई शख्स नहीं दिखा।
ये छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है कि इतना लंबे समय का सार्वजनिक जीवन हो, राजनीतिक जीवन हो, सत्ता के गलियारों में हो, देश के सभी पहले प्रधानमंत्रियों के साथ निकट संबंध रहा हो, लेकिन कहीं पर भी राजनीतिक यात्रा में एक भी तस्वीर में परिवार मुझे नजर नहीं आया।
पीएम मोदी जब ये बोल रहे थे तो मंच पर जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री मुफ्ती मोहम्मद सईद भी मौजूद थे। सईद की बेटी महबूबा मुफ्ती फिलहाल पीडीपी की अध्यक्ष हैं और राज्य की पूर्व मुख्यमंत्री रह चुकी हैं। इस समारोह में जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व केंद्रीय मंत्री फारूक अब्दुल्ला को भी आना था, जो बीमार होने की वजह से नहीं आ पाए। फारूक के बेटे उमर अब्दुल्ला भी राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। पीएम परिवारवाद पर निशाना तो साध रहे थे, लेकिन सच ये भी है कि सियासत में इसकी जड़ें काफी गहरी हैं। पवन शर्मा, जम्मू, ibn7।
और इसी से जुड़ा हुआ है हमारा आज का बड़ा सवाल भी, जो कि हम आपसे कर रहे हैं। हमारा आज का सवाल है, Kya Sabhi Partiyan Pariwarvad Ko Badhava Dene Ki Doshi Hai? क्या लगता है आपको? हाँ या ना में आप हमें जवाब भेजो। ibn7 स्पेस देकर वाई हाँ के लिए, एन ना के लिए। इसे हमें पांच एक आठ एक आठ पर एसएमएस कीजिए। आपकी राय कार्यक्रम के आखिर में हम आपको दिखाएंगे। तो अच्छा दामाद बुरा दामाद, यानी कि हमारा वंशवाद अच्छा और आपका वंशवाद बुरा, इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी के नेता श्रीकांत शर्मा। जानेंगे हम इनसे कि आखिर ये क्या सोचते हैं, क्या इनका वंशवाद ज्यादा अच्छा है और कांग्रेस का बुरा है, क्योंकि अक्सर इसको लेकर सियासत होती रही है। कांग्रेस के प्रवक्ता शक्ति सिंह गोहिल हमारे साथ मौजूद है, क्योंकि वंशवाद के आरोप इन्हीं की पार्टी यानी सोनिया गांधी, rahul gandhi पर, गांधी परिवार पर खासतौर पर लगते रहे हैं। पीडीपी के नेता रफी अहमद मीर हमारे साथ मौजूद हैं। उस वक्त मंच पर खुद मुफ्ती मोहम्मद सईद थे और कहीं ना कहीं निशाना उधर भी था। इसके अलावा बहुजन समाज पार्टी के नेता सुधींद्र भदौरिया भी हमारे साथ मौजूद हैं। जानेंगे हम इनसे भी कि आखिर वंशवाद और परिवारवाद को लेकर क्या सिर्फ सियासत ही होती है। श्री-, श्रीकांत, पहला सवाल मेरा आपसे है, क्या सिर्फ एक चुनावी मुद्दा है ये? क्योंकि अगर देखा जाए तो किस पार्टी में वंशवाद नहीं है? हर पार्टी में, आप अपनी पार्टी देख लीजिए, ठीक है, आप कांग्रेस पर आरोप लगाते हैं, हर पार्टी में वंशवाद है। हर बाप चाहता है कि मेरा बेटा वही काम करे जो मैं कर रहा हूं। आप अलग-अलग, अ, फील्ड्स देख लीजिए, चाहे वो क्रिकेट हो, बॉलीवुड हो, हर जगह पर चलता है वंशवाद। तो
देखिए, इसमें अपने और पराये की बात नहीं है। बहुत स्पष्ट रूप से उन्होंने कहा था कि डोगरा साहब कांग्रेस के नेता थे और इतने लंबे समय सामाजिक जीवन में रहते हुए भी उनकी जो प्रदर्शनी थी उसमें कहीं उन्होंने उनके फोटो के साथ उनके परिवार के लोगों का फोटो नहीं देखा।
हम्म।
उन्होंने एक उदाहरण प्रस्तुत किया, तो उसमें मतलब राजनीतिक मूल्यों की बात की, सामाजिक व्यवस्था में रहते हुए, राजनीति में रहते हुए, बड़े सभी प्रधानमंत्रियों के साथ गहरे संबंध होते हुए भी उन्होंने अपने परिवार को अपनी राजनीति से अलग रखा। तो ये उनकी खूबसूरती थी डोगरा साहब की। तो उनकी प्रशंसा में उन्होंने ये कहा कि इस तरह की राजनीति भी पहले होती रही और वो आज भी इस व्यवस्था में, इस तरह की राजनीति में आज भी विश्वास करते हैं।
हम्म, हम्म। नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि दामादों की वजह से क्या कुछ हो रहा है ये आज हम देखते हैं, यानी दबे शब्दों में ही सही निशाना था सीधा सीधा robert vadra की तरफ भी।
सुन लीजिए, नहीं सुन लीजिए। फिर उन्होंने कहा कि देखिए उनकी जो चॉइस थी लोगों को जो जानने की जो उनकी पसंद थी वो भी बहुत अच्छी थी। तो उसमें उन्होंने गुलाम नबी आजाद साहब की भी प्रशंसा की कि उनको युवा मोर्चा में वो अपना कांग्रेस यूथ में वो लेकर आए और आज गुलाम नबी साहब कांग्रेस में एक बड़ा स्थान रखते हैं। तो उन्होंने उसमें ही कहा कि उन्होंने एक ऐसे दामाद को चुना जो वैचारिक रूप से शायद उनके साथ मेल नहीं खाता था, लेकिन फिर भी उन्होंने उनको चुना कि आज, आज वो जिस शीर्ष पर हैं उनके दामाद। और उन्होंने एक उदाहरण और दिया कि दामाद की जो पहचान है वो ससुर के साथ नहीं है, अलग से उन्होंने उनकी अपनी पहचान है।
हम्म।
तो एक, एक एग्जाम्पल उन्होंने दिया।
ठीक है, वो बात सही है श्रीकांत, लेकिन लेकिन परिवारवाद का मुद्दा अक्सर मंच पर रहता है।
तो उसमें कांग्रेस को
देखिए, आप ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, डिफेंड कर रहे हैं, लेकिन आप भी ये बात मानेंगे अंदर खाते कि कहीं ना कहीं robert vadra की तरफ निशाना था।
नहीं, मेरी बात सुन लीजिए। अगर, अगर कहीं किसी के, कहते हैं ना कि चोर की दाढ़ी में तिनका, अगर आपको लगता है कि आपके दामाद ने जिस तरह के कारनामे किए हैं, जिस तरीके से आपने गरीब लोगों की, किसानों की जमीन सस्ते दामों पर आपने हड़पी है। दो आपके मुख्यमंत्री कांग्रेस के, एक तो राजस्थान के मुख्यमंत्री और दूसरे हरियाणा के मुख्यमंत्री, सिर्फ robert vadra के लिए ही जमीनों का ही काम करते थे, सस्ती जमीन हत्याते थे और सस्ती जमीन को कारोबारियों को बड़ी दा, बड़े दाम पर बेचते थे। झूठी कंपनी आपने बनाई, तो वास्तविकता है लोगों के सामने। तो कांग्रेस कांग्रेस को इन सब चीजों पर जवाब देना चाहिए।
ठीक है, शक्ति सिंह जी इसका जवाब दे दीजिए। शक्ति सिंह जी, शक्ति सिंह गोहिल।
देखिए नवजोत जी, पहले तो दो बात यह है कि एक प्रधानमंत्री एक ऐसे फंक्शन में जा रहे हैं जो पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म नहीं है। उस जगह जाके आप पॉलिटिकल स्कोर की तरह आप एक प्रधानमंत्री हो, आपके मुंह से कौन सा प्लेटफॉर्म हो देखे बिना बोले। मैं मानता हूं इस देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी से इस तरह की राजनीति, चाहे बीजेपी के पहले प्रधानमंत्री रहे हो, कांग्रेस के रहे हो और पार्टी के रहे हो, ऐसी राजनीति कहीं किसी ने नहीं की। दूसरी बात है, इनको ये नहीं दिखता है कि उनकी राजस्थान की मुख्यमंत्री का बेटा काला धन लेके आता है और वो काला धन इस देश में आया है, वो सबके सामने है, वहां मोदी चुप है। उनकी विदेश मंत्री की बेटी जो कारनामे करती है उसके लिए चुप है। विदेश मंत्री के पति एक पहले हेल्प करते हैं छोटे मोदी को, ललित मोदी को, और छोटे मोदी को हेल्प करने के बाद जो सवाले खड़े होते हैं वहां पे बड़े मोदी चुप है। वहां पे पंकजा मुंडे जो कर रही है महाराष्ट्र में, वो मोदी को नहीं दिखता है। तो मैं मानता हूं जिस तरह से राजनीति प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठ के मोदी करते हैं, और
मैं इनका जवाब दूंगा क्योंकि इनके सब आरोप मेरे ऊपर हैं।
आती हूँ श्रीकांत, आती हूँ, आती हूँ आपके पास।
इसके लिए अगर, अगर आपको robert vadra जी के खिलाफ कुछ भी है तो उन्होंने सहयोग किया है। आपकी सरकार है, दोनों जगह पे जांच हो रही है, सब कुछ हो रहा है, कुछ आज तक मिला नहीं, कुछ निकला नहीं।
श्रीकांत जवाब दे दीजिए।
और जिस तरह से राजनीति करते हैं वो बहुत एक गिरी हुई राजनीति है, मैं मानता हूं।
श्रीकांत जी, शक्ति जी लौटते हैं आपके पास। दो और खास मेहमान जोड़ना चाहूंगी, लेकिन पहले श्रीकांत इसका जवाब दे दीजिए।
देखिए नवजोत, बहुत स्पष्ट है, जिन जिन मुद्दों का ये जिक्र कर रहे हैं, ये जिक्र कर रहे हैं कि ललित मोदी का जिक्र कर रहे हैं। भाई ललित मोदी का जिस आप झूठ बोल रहे हैं, जो गलत आरोप आप लगा रहे हैं, आप काले धन की बात कर रहे हैं।
कैसे गलत?
2008 में दो हज़ार आठ में उन्होंने कंपनी खोली। 2008 में तो दुनिया के सबसे बड़े अर्थशास्त्री श्रीमान चिदम्बरम साहब आपके विदेश मंत्री हुआ करते थे, आपकी ही सरकार थी।
<laughs> कितना शेयर था और कितने में लिया, इतना बता दो आप।
सुन लीजिए, देखिए सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैंने आपको टोका नहीं है, सुन लिए तो मैं आपको बताऊंगा, आप लंबे समय तक मेरे साथ यहाँ रहने वाले हैं, ऐसा मुझे बताया है।
नहीं, आप इतना बता दीजिए कितना शेयर था और कितने में लिया। बिल्कुल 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 रहूंगा।
हाँ, तो मैं, मैंने आपको टोका नहीं, सब यही है कि लोगों को, हम लोगों के लिए अपनी बात कह रहे हैं, लोग किसकी बात को कितना पसंद करेंगे, लेकिन टोका टाकी नहीं, मैंने टोका नहीं, आप भी मत टोकिए। तो आप कुछ नहीं कर पाए। दूसरा, जो ललित मोदी का आप जिक्र कर रहे हैं, वो तो आपका ही पाप है।
आपने ही उसको तो क्यों बाहर जाने दिया, क्यों आपको लेकर नहीं आ पाए? जब उसने ट्वीट किया कि सोनिया की बहन जी और राहुल की जो मासी जी हैं वो 500 करोड़ की डील उनके साथ कर रही थी, तो उस ललित मोदी के साथ आपकी क्या डील है?
अरे क्या बात करते हो, किसकी वो वरुण गांधी की बात करते
देश की
वंशवाद पर ही रहते हैं,
थे।
जनता वो भी जानना चाहती है कि सोनिया जी की बहन, सोनिया जी की बहन के साथ क्या डील है उनकी और राहुल की जो मासी है उसके साथ क्या डील है, वो जनता को बताओ ना, क्योंकि आप ललित मोदी के बयानों को आधार बांधकर ही हमारे लोगों का इस्तीफा मांग रहे हो।
वरुण गांधी आपके एमपी है, वरुण गांधी आपके एमपी थे, उनके लिए ट्वीट किया गया और आप उसकी बात करते हो। आपको ये नहीं दिखता है कि जो भगोड़ा है उसको पासपोर्ट जिस गवर्नमेंट ने रद्द किया था,
और ललित मोदी के, ललित मोदी के जो ट्वीट है, ललित मोदी ने कहा कि मैं तो, मैं तो प्रियंका वाड्रा से भी मिला, उनके साथ मेरी डील नहीं हो पाई।
उस पर नहीं जाते, हम अपने ही मुद्दे पर रहते हैं। रफी अहमद मीर साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी। ठीक है श्रीकांत, श्रीकांत ठीक है। रफी अहमद मीर साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी, परिवारवाद की बात होती है और अक्सर इसको लेकर जब भी चुनाव आते हैं या फिर सियासत में अक्सर इसको लेकर सियासत की जाती है, आपको ऐसा नहीं लगता कि हर पार्टी ने इसको बढ़ावा दिया, और अगर दिया भी है तो क्या इसमें गलत है या ये सही है?
नहीं, मैं बिल्कुल आपके साथ मुतफिक हूँ। मुझे लगता है इसको बिला वजह ज्यादा बढ़ावा दिया जाता है।
हम्म
इन बातों को, परिवारवाद को पॉलिटिकल एंगल से नहीं देखा जाना चाहिए, एक वसी नज़र से देखना जाना चाहिए कि अगर किसी खानदान में या पॉलिटिकल फैमिली में ऐसा कोई टैलेंटेड ऑफस्प्रिंग निकल आता है जो डिलीवरी कर सकता है, जिसको मेरिट है, जिसको पॉलिटिकल ट्रेनिंग है, जो सियासत में आकर लोग उसको एक्सेप्ट करते हैं, मुझे लगता है उसमें कोई बुराई नहीं है।
हम्म अच्छा, इसमें एक और बात है, एक और बात है कि आपने कहा कि टैलेंट अगर उसमें है, लेकिन ये भी सच है, इससे भी हम इसको भी ठुकराने, ठीक
हम इसका दायरा स्क्वीज करते हमें हम जी।
सौदागर कहती थी।
है ठीक है, मुद्दे पर ही रहते हैं,
आज आपका ही नेता जो हमारे छप्पन इंच के को एक इंच की बात कर रहा है, आप
कितने लोगों को मारा गुजरात में।
मुद्दे पर ही रहते हैं, मुद्दे पर ही रहते हैं।
हमको क्यों सिखा रहे हैं ये? हमको मत सिखाइए।
श्रीकांत, आपकी बात पूरी हो गई, मैं शक्ति जी से जवाब लेना चाहूंगी। शक्ति जी,
नहीं, अगर आप मुझे टोकेंगे तो मैं आपको बोलने नहीं दूंगा,
देखिए,
मैं शक, मैं वापस लौटती हूँ श्रीकांत।
अरे
शक्ति जी अपनी बात रख लें।
मैं बोलने नहीं दूंगा आपको।
शक्ति जी,
आप तय कर लो कि आपको चर्चा को चलाना है कि तू तू मैं मैं करनी है।
आप चिल्लाते रहो, हकीकत उससे बदलेगी नहीं।
शक्ति जी अपनी बात रखिए। श्रीकांत लौट रही हूँ आपके पास भी। शक्ति जी,
देखिए नवजोत जी, सीधी सी बात है कि एक पहले तो फंक्शन किस तरह का है। बीजेपी, बीजेपी के प्रवक्ता कहते हैं कि हम ता-, हम उनकी तारीफ करते थे। अरे भैया, तारीफ नहीं, आप सरकास्टिक होके वो पॉलिटिकल एंगल, ठीक है, आप अपनी चुनावी रैलियों में पॉलिटिकल बात करो, पर जहां पे इस तरह का फंक्शन हो वहां उससे दूर रहो। और अगर करना भी है तो आपका जो परिवार है वो आपको नहीं दिखाई देता है, आपकी मुख्यमंत्री का बेटा आपको दिखाई नहीं देता है, आपके परिवारवाद से लाए हुई पंकजा मुंडे के करतूत आपको नहीं दिखाई देते हैं, आपकी विदेश मंत्री के पति और बेटी के करतूत आपको नहीं दिखाई देते हैं, और आप किस हद तक आगे बढ़ते जा रहे हो। और मोदी जी को तो मैं इस, मैं उस लेवल पे जाना नहीं चाहता था, पर बीजेपी के प्रवक्ता जिस तरह की बात करता है, मुझे दुख होते हुए भी मुझे कहना पड़ता है कि मोदी जी को कोई अधिकार नहीं है कि वो परिवार की बात करे। अग्नि को नाजिर हाजिर रखते हुए जिस पत्नी को धर्म पत्नी माना है, आज कौन सी मजबूरी है, उसको क्यों उसको क्यों सेवन रेस कोर्स पे नहीं लाते हो, उसकी
निजी नहीं होते हैं, निजी नहीं जाएँगे, पार्टियों पर ही रहते हैं, पार्टियों
ठंडे और
घर
पर ही रहते
ठंडा कूल।
वापसी क्यों नहीं होती है? जशोदा बेन का कौन सा कसूर है
मैं जवाब दे दूं?
पार्टी पर ही रहते हैं शक्ति जी, पर्सनल नहीं होते, पार्टियों पर ही रहते हैं, क्योंकि
उसका? जशोदा बेन को बुला लीजिए आप उसको।
नहीं, वो कर रहे हैं, वो
मुद्दा यही है ना।
मैं जवाब दे दूं?
नहीं नहीं देखिए मुद्दा
पर्सनल हो गए तभी मैं होगा नवजोत जी।
मैं जवाब दे दूं?
यही है, देखिए मुद्दा इसमें यही है कि
उन्होंने सोनिया जी का नाम लेके
अरे
वंशवाद,
उस हद तक गिर
सोनिया जी का गलत
मेरा वंशवाद
रहे हैं कि मुझे
नाम लिया क्या मैंने?
अच्छा और आपका
कहना पड़ता है।
सोनिया जी
बुरा, क्या
बहस
का नाम लिया, सोनिया
वंशवाद में क्या
का लेवल वो मेंटेन नहीं
जी की बहन का
जब आगे बढ़ाया
करते हैं।
जिक्र किया कि नहीं किया ललित मोदी ने?
जाता है क्या वो गलत है या सही है? क्योंकि हर हर फील्ड में, चाहे बॉलीवुड हो, चाहे क्रिकेटर हो, चाहे डॉक्टर हो, हर कोई चाहता है कि उनका बेटा वही बने जो खुद है। और क्या ये सही है या नहीं? और सुधीन जी ने बड़ी अच्छी बात कही जिसका जवाब अभी तक मैं श्रीकांत मेरे को मिला नहीं आपसे। आप ये बताइए कि वो कह रहे हैं कि अगर आउट ऑफ द वे जाके आप किसी को प्रमोट करते हैं तो गलत है, जबकि आप ये जानते हैं कि आपकी पार्टी में और काबिल लोग हैं। इस पर आपकी राय रख दीजिए बस,
मैंने कहा ना, जो भदौरिया साहब कह रहे, भदौरिया साहब कह रहे हैं कि भदौरिया साहब ने कहा कि अगर मैं किसी में टैलेंट है, किसी में क्षमता है, वो अपनी बात कह रहे हैं, ठीक है भाई अपनी बात कहिए, कहीं किसी को रोक टोक नहीं है।
और इस पर शक्ति जी आपकी भी राय जानूँगी। हम्म,
लेकिन एक बड़ा उदाहरण माननीय प्रधानमंत्री जी ने दिया, और उदाहरण के, कैसे दिया उन्होंने, उनका उदाहरण स्पष्ट था। दो चीजें कही उन्होंने कि कांग्रेस पार्टी जो वंशवाद की प्रतीक है इस देश में, उस पॉलिटिकल पार्टी में भी ऐसे ऐसे, अरे मैंने कहा ना, अरे अरे नवजोत, अरे नवजोत मैं बात तो पूरी कर लूं अपनी।
अब उसमें आपकी पार्टी भी तो आती है, आपके जितने एनडीए के तमाम पार्टियाँ आती हैं, आप प्रकाश सिंह बादल उनका परिवार देख लीजिए।
उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने भी, अरे आप तो जिक्र कर रही हैं ना, मुझे मेरी कहा, मुझे कहां बोलने का, आप तो आप खुद ही जिक्र कर रही हैं तो अच्छी बात है, जिक्र करिए।
नहीं, फिर आप उनका भी जिक्र करते जाइए ना, आपकी पार्टी में भी लोग हैं ऐसे।
नरेंद्र भाई मोदी जी ने कभी नहीं कहा कि ये मेरा है, ये उसका पराया है। उन्होंने तो एक अच्छी बात कही कि भाई वंशवाद वाली पॉलिटिकल पार्टी में भी ऐसे नेता हैं जिन्होंने अपने परिवार को अलग रखा, तो ये कहा बुरा कहा, उन्होंने अच्छी बात कही है, तो इसमें चिढ़ने की बात क्यों, कांग्रेस क्यों बौखला जाती है हर चीज पे?
ठीक है, ठीक है, शक्ति जी, शक्ति जी, हाँ
और उन्होंने ये भी कहा, जब वो प्रधानमंत्री बने थे तो उन्होंने ये कहा था कि भाई हमारे सांसद, हमारे मंत्री अपने प्राइवेट सेक्रेटरी, पीए स्टाफ में अपने परिवार के लोगों को ना रखें।
देखिए
ये वही प्रधानमंत्री जी, उन्होंने सबके लिए, हमारे लोगों के लिए भी कहा था।
ठीक है,
तो आप
नहीं ठीक है, वो सोच बहुत अच्छी है श्रीकांत, वो सोच बहुत अच्छी है और ये बहुत अच्छी चीज है अगर प्रधानमंत्री और शायद उनकी तरफ से इस तरह का कोई एग्जाम्पल आया भी नहीं है सामने, लेकिन बात यही है कि जब इस तरह की बातें उठती हैं तो क्या सिर्फ एक चुनावी जुमला होता है? मैं इसीलिए जानना चाह रही थी आपसे। शक्ति जी अपनी बात रखिए, एक रिएक्शन मुझे सुधेन जी से भी लेना है।
नवजोत जी, सीधी सी बात है, आप अगर देश के पॉलिटिक्स में देख लो तो शायद बीजेपी ने जितने परिवारवाद को मानते हुए टिकट्स दी है, पॉलिटिक्स में लाए हैं, ऐसा किसी प...
क्या गलत है ये? अगर दिया भी है शक्ति जी, दिया भी है टिकट तो क्या गलत है?
नहीं, मैं मानता हूं नवजोत जी, अगर आप में कैपेसिटी नहीं है, मैं नाम नहीं दूंगा, पर महाराष्ट्र में एक बीजेपी के नेता के बेटे को लाने की कोशिश हुई, क्या हुआ? वो फेल हो गया क्योंकि वो वो ड्रग के रास्ते चल रहा था।
ऐसे तमाम एग्जाम्पल शक्ति जी कांग्रेस में भी मिल जाएँगे।
बिल्कुल मैं मानता हूं, इसलिए मैं कहता हूं कि अगर परिवार का अगर कोई जायज है, आगे बढ़ सकता है, लोग वोट देते हैं और आते हैं, तो उसमें कोई गलत नहीं।
हाँ। हाँ।
पर जो बात नवजोत जी आपने एक बहुत अच्छी कही कि अगर मेरा कोई विरोध करता है, वो कार्यकर्ता है, मजबूत है, और मैं राजनीति में उसको खत्म कर दूं, उसको काट के दूसरे को लगाऊं, इसलिए क्योंकि वो आत्मा की आवाज से मेरे खिलाफ भी कभी बोल गया तो उसको मैं पॉलिटिकली खत्म कर दूंगा।
ठीक है। हाँ। ठीक है। हाँ।
जैसे गुजरात में हरेन पंड्या बहुत बीजेपी के नेता थे, मेरी पार्टी के नहीं थे, बहुत अच्छा बंदा था, युवा था,
अरे वहां से बाहर निकलो।
परिवार, हाँ।
मिनिस्टर था, उसको खत्म कर दिया। मोदी जी ने कहा जब तक
ठीक है, ठीक है।
मैं अपनी बात को,
सुधेन जी, सुधेन जी एक आखिरी रिएक्शन आपसे, क्या
उसकी टिकट काटोगे नहीं, उसकी जगह दूसरा कोई
मैं जवाब दे दूं जरा,
इसको
आएगा नहीं,
शक्ति सिंह
चुनावों में एक चुनावी
मैं फॉर्म नहीं
गोविल को जवाब दे दूं,
जुमला बनाकर
भरूंगा।
ये वहां से गुजरात से बाहर ही नहीं निकल पा रहे हैं।
एनकैश करना चाहिए या नहीं? सुधेन जी आखिरी रिएक्शन आपका। सुधेन जी
देखिए, मैं ये कहना चाहूंगा कि जो मैंने पहले भी कहा और उसको मैं दोहराना चाहता हूं कि कोई अगर परिवार में सार्वजनिक जीवन में है, जैसे मैं उदाहरण के तौर पे जो कि मैं नहीं देना चाहता था और आपने रिएक्शन मांगा तो मैं एक उदाहरण अपने से ही दे देता हूं। इमरजेंसी के दौरान हमारे पिता भी जेल में बंद थे, मेरी माँ भी जेल में बंद थी उन्नीस उन्नीस महीने, मैं भी उन्नीस महीने बंद था। जिस विरासत की बात श्रीकांत जी करते हैं, उस विरासत से संघर्ष कर कर लोकतंत्र और नागरिक अधिकारों के लिए, तो क्या क्योंकि वो थे बंद और मैं भी बंद था तो अब क्या मैं सार्वजनिक जीवन में हिस्सा ना लूं? ये गलत चीज होगी।
ठीक है। हम्म।
उसमें अगर किसी ने बढ़ावा देने की कोशिश की तो मैं ये जरूर मानूंगा जो श्रीकांत जी कह रहे हैं कि ये बात गलत है, पर इससे किसी भी व्यक्ति को सार्वजनिक जीवन में बंधन में बांध दिया जाएगा क्योंकि परिवार में कोई व्यक्ति था सार्वजनिक जीवन में इसलिए आप नहीं हिस्सा ले सकते, तो यह अनुचित होगा।
हम्म। हाँ। और यही राय रफी साहब की, रफी अहमद मीर साहब की भी है। बहुत बहुत शुक्रिया रफी अहमद मीर साहब आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तीनों खास मेहमान हमारे साथ रहेंगे क्योंकि साढ़े 8Baje हम एक और मुद्दे पर चर्चा करेंगे। बहरहाल दर्शकों की राय भी हम यहाँ पर इंक्लूड कर लेते हैं क्योंकि सवाल हमने शुरुआत में पूछा था Kya Sabhi Partiyan Pariwarvad Ko Badhava Dene Ki Doshi Hai? आपके तमाम जवाब हमको मिल चुके हैं। पैंसठ फीसदी लोगों ने हाँ में जवाब दिया, पैंतीस फीसदी लोग इससे इत्तेफाक नहीं रखते हैं।